Jai Hind students, this is the fifteenth chapter Attaining Freedom. इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि आज़ादी के लिए किए गए प्रयास और हमें किस प्रकार आज़ादी मिली, इसके बारे में हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। The British feared the unity of Indians and decided to create a divide among them. और ब्रिटिश जो है भारतीय के एकता से डर गए थे और तब उन्होंने सोचा क्यों ना इन लोगों के बीच फूट डाला जाए, है ना, इन लोगों के बीच फूट डाला जाए। This policy is popularly referred to as divide and rule. और इस पॉलिसी को नाम दिया गया डिवाइड एंड रूल, फूट डालो और शासन करो। The partition of Bengal was devised by the British to achieve this motive. और बंगाल का विभाजन, यानी कि बंगाल का विभाजन, बंगाल और बांग्लादेश, इसका विभाजन इसका एक सबूत है, ठीक है, ताकि ऐसा करके ब्रिटिश जो है अपना आ, ये इस, इस मोटिव को अचीव करना चाहता था और कर भी लिया। They decided to divide the Bengal province based on religion. और उन्होंने तय कर लिया कि बंगाल को धर्म के आधार पर उसे बांट दिया जाए। The Muslim dominant areas were to be separated from the Hindu dominant areas in a hope to create a rift between the two. और उन्होंने क्या किया कि जो मुस्लिम क्षेत्र था, मुस्लिम लोगों के रहने वाले क्षेत्र को हिंदू वाले क्षेत्र से अलग कर दिया, उन दोनों के बीच फूट डालना चाहता था। और Bengal was partitioned in nineteen nine sorry nineteen hundred five, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन हो गया। Bal Gangadhar Tilak, Lala Lajpat Rai and Bipin Chandra Pal encourage the people to protest against the partition. और कुछ अब जो अब आती है बारी फ्रीडम फाइटर की, तो बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल, जिसको कि लाल बाल पाल के नाम से भी जाना जाता है, ये काफ़ी फेमस है हिस्ट्री में, लाल बाल पाल। तो इन्होंने लोगों को लोगों को इनकरेज किया कि देखो ये पार्टीशन सही नहीं है, हम लोग धर्म के आधार पे बट रहे हैं, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए और हमें इसके खिलाफ लड़ना होगा, हमें इसका इसके खिलाफ आंदोलन करना होगा। People took part in several strikes and protest boycotting goods made by the British and even burning them. और लोगों ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, लोगों ने भी उनकी बात मानी और सभी मिलकर जो है और ब्रिटिश के खिलाफ एक आंदोलन मोर्चा निकाला और जिसमें कि ये कहा गया कि ब्रिटिश के द्वारा बनाए हुए सामान का हम बहिष्कार करेंगे और उसका बहिष्कार, उसका उपयोग नहीं करेंगे, इवन कि उसको जला करके भी प्रदर्शन किया कि हम आपके बनाए हुए सामान को यूज़ नहीं करेंगे। This movement was called the Swadeshi movement और इस आंदोलन को स्वदेशी मूवमेंट के नाम से जाना जाता है। The resistance compelled the British to to reunite Bengal in 1911, but the people continued the movement even after that. और जो ये जो प्रतिरोध चल रहा था देश में, ये जो है अंग्रेज़ों को मजबूर कर दिया कि 1911 में वो बंगाल को वापस से जोड़ दे, दोनों को जोड़ दे, विभाजन को ख़त्म कर दे। लेकिन इसके बावजूद भी देश में कहीं मूवमेंट रुका नहीं, आंदोलन कहीं नहीं रुका। The British tried to suppress the movement, but by that time it had spread to all parts of the country. अंग्रेज चाहता चाहता था कि इस आंदोलन को अब ख़त्म कर दिया जाए, रोक दिया जाए, लेकिन ये आंदोलन था कि पूरी कंट्री में आग की तरह फैल चुका था। अब नेक्स्ट है Gandhian period, non violence and satyagraha. अब हम लोग पढ़ेंगे गांधीयन पीरियड के बारे में। जब गांधी जी और हम लोग तो ये अच्छी तरह से जानते हैं कि गांधी जी अहिंसा के पुजारी थे, सत्य और अहिंसा के, और उसका, उसके सत्याग्रह के बारे में हम लोग इसमें जानेंगे। Mohandas Karamchand Gandhi, also known as the father of the nation, was born on second October 1869 in Gujarat. Mohandas Karamchand Gandhi, जिसको कि देश के राष्ट्रपिता, राष्ट्रपिता के नाम से भी जानते हैं, उनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। He was one of India's greatest freedom fighters. और भारत की आज़ादी के लिए लड़ने वाले को फ्रीडम फाइटर्स कहते हैं। तो सारे फ्रीडम फाइटर्स में से गांधी जी भी एक थे, है ना, ग्रेटेस्ट फ्रीडम फाइटर्स में से एक थे।
He taught people that independence could be achieved by non-violent and peaceful means. उन्होंने लोगों को यह समझाया, ये सिखाया कि ये जो आज़ादी है इसके लिए मारकाट, हिंसा, झूठ और बिल्कुल एक ये सब के बदौलत ना जीत कर इसे हम अहिंसा और शांतिपूर्ण तरीके से भी हम जीत सकते हैं, हम आज़ादी प्राप्त कर सकते हैं। लोगों को इन्होंने सिखाया, यानी कि एक इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं लोगों को इन्होंने अहिंसा और शांति का पाठ पढ़ाया। Gandhi ji worked as a lawyer in South Africa and return to India in 1915। Gandhi ji एक वकील बैरिस्टर थे साउथ अफ्रीका में और वहाँ से वो 1915 में वापस आए थे India. He assumed the leadership of Indian National Congress and led nation nation wide non violent protest और satyagraha against the oppressive British rule and also demanded Swaraj which means self rule. और उसके बाद नेशनल कांग्रेस के लीडरशिप में वो आ गए और उन्होंने पूरे मतलब सत्याग्रह चलाया ब्रिटिश के खिलाफ और उनका मांग था इंड सॉरी दिख नहीं रहा था अभी क्योंकि इस पर मैंने अंडरलाइन कर दिया था। ओके, तो rule and also demanded Swaraj, और उनका मांग क्या था कि स्वराज यानी कि हमारा अपना राज हो, हम हम इस पर अपने से शासन करें, रूल करें, which means self rule. हम लोग इस पर, हम भारतीय हैं, हम अपने भारत पर रूल करेंगे। आप अंग्रेज हो, आप व्यापार करने आए हो तो आप व्यापार करो, ना कि हमारे देश पर राज करो। ये देश हमारा है तो राज भी किसका होगा, हमारा होगा, हम इस पर शासन करेंगे। और उसके बाद आता है जालियांवाला मास मास्कर। ये होता है जालियांवाला हत्याकांड के नाम से इसे जानते हैं। जालियांवाला हत्याकांड काफ़ी ज़्यादा फेमस था और बहुत ज़्यादा एक एक काला दिन के तरह उसे हम याद कर सकते हैं, क्योंकि उस दिन बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स को अपनी जान गंवानी पड़ी थी। तो चलिए हम लोग इसके बारे में जानें। ये हुआ था ऑन थर्टीन्थ अप्रैल 1919, तेरह अप्रैल 1919 को। Thousands of people gathered at the Jallianwala Bagh in Amritsar for a peaceful protest. और अब यहाँ देखिए कि जालियांवाला बाग में उस दिन हजारों लोग इकट्ठा हुए थे। वे लोग बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से विरोध करना चाहते थे।
However, the British blocked the exit and opened first uh, fire on the gathering. और उसने क्या किया, अंग्रेज़ों ने क्या किया, सबसे पहले जो आ, उस जालियांवाला बाग से निकलने का या एंटरिंग का जो जगह था, जो गेट था, उसे उन्होंने क्या कर दिया, ब्लॉक कर दिया, बंद कर दिया। Killing and injuring many people. और क्या किया कि बहुत सारे लोगों को मारा और उनकी हत्या कर दी और बहुत सारे लोगों को बहुत बुरी तरह से घायल कर दिया। This was a turning point in India's fight for freedom. और ये एक टर्निंग पॉइंट था जो आज़ादी के लिए जो संघर्ष किया जा रहा था, आज़ादी के लिए जो लड़ाई लड़ी जा रही थी, उसके लिए एक पिक पॉइंट था ये, बिल्कुल टर्निंग पॉइंट था, टर्निंग पॉइंट था इसको कह सकते हैं। Outraged by the by the indiscriminate killing, Gandhi Gandhi along with other prominent leaders demanded complete independence from the British. और ये जो जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, इससे गांधी जी इतने आहत हुए कि वे और उनके जितने भी प्रोमिनेंट लीडर्स थे, सभी ने अब डिमांड कर दी कि मुझे अब जो है कि आपसे बिल्कुल कम्प्लीटली आज़ादी चाहिए हमें, आप एज अ ट्रेडर भी आप यहाँ नहीं रह सकते और हमारा तो शासन होगा ही होगा, ये देश हमारा है और आपसे बिल्कुल मुक्ति चाहिए हमें और आप इस देश में नहीं रह सकते, कंप्लीट आज़ादी चाहिए हमें। Gandhi encourage people to follow complete disobedience and non cooperation with the British. और उसके बाद गांधी जी ने सभी लोगों को इनकरेज किया कि आप ब्रिटिश को आ, ब्रिटिश का साथ मत दीजिए, नॉन कॉपरेशन। और क्या है कि famous leaders like Sardar Vallabh Bhai Patel और देशबंधु चितरंजन दास, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, Rajendra Prasad, Motilal Nehru and Jawaharlal Nehru actively participated in this movement. यानी कि ये सभी लीडर्स ने लोगों को इस चीज़ के लिए उकसाया आ, कि आप हम लोग असहयोग आंदोलन करेंगे। इसे असहयोग आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। तो हम लोग ये देख सकते हैं कि ये सभी जो हैं फ्रीडम फाइटर्स, ये सभी इसमें सम्मिलित थे, इसमें पार्टिसिपेट किए, है ना, इस असहयोग आंदोलन में।
अब आते हैं दांडी मार्च। ये दांडी मार्च क्या है? By December 1929 Congress had started demanding Purna Swaraj, which means total independence. दिसंबर 1929 में कांग्रेस ने स्टार्ट किया पूर्ण स्वराज की मांग का। पूर्ण स्वराज मीन्स क्या होता है? Which means total independence. In 1930 after the British introduced a salt tax. अब देखिए कि 1930 में जब ब्रिटिश ने यानी अंग्रेजों ने साल्ट टैक्स लगाया था, नमक टैक्स, तो उस पर क्या हुआ था? On, on the production of salt in order to control salt trade in the country. ये उसने इसलिए किया था ताकि साल्ट ट्रेड पर, नमक व्यापार पर कंट्रोल किया जाए जो देश में चल रहा था। Gandhi ji urged people to produce salt without paying any tax. और गांधी जी ने लोगों से अर्ज किया कि आप, आ, हम लोग नमक बनाएँगे और बिना टैक्स दिए हुए, हम लोग टैक्स पे नहीं करेंगे। He led a march of hundreds of people from Sabarmati Ashram in Ahmedabad to Dandi in Surat. और उन्होंने एक पैदल यात्रा निकाली जिसमें कि, जिसमें कि थाउजेंड्स ऑफ पीपल शामिल थे। और ये यात्रा चली थी कहाँ से? साबरमती, जो कि गांधी जी का आश्रम था और ये अहमदाबाद में है, और वहाँ से ये सूरत के लिए यात्रा निकली, सूरत के दांडी तक, इसीलिए इसे दांडी मार्च कहा जाता है। Where he made salt in, in defense of the British law that barred Indian from producing salt. This was called the Salt Satyagraha और more famously the Dandi March. और इसी को और वहाँ जाकर सबने मिलकर नमक बनाया, जो कि, जो कि ब्रिटिश को एक चुनौती था कि हम आपसे डरते नहीं हैं, हम आपका सामना करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, आप जो भी कर लो, हमें तो पूर्ण स्वराज चाहिए। और इस आंदोलन को नमक सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है, नमक सत्याग्रह, और ये और भी फेमस हुआ दांडी मार्च के नाम से। Soon afterward, the efforts to free India strengthened and Gandhiji asked the British to leave India in August 1942. और इसके बाद क्या हुआ कि भारतीय का जो एफर्ट था, प्रयास था, वो बहुत मजबूत हुआ और गांधी जी ने अंग्रेजों को कह दिया कि आप भारत छोड़ दो। कब कहा गया? अगस्त 1942 में। He coined the slogan do or die.
As an appeal to the people to continue fighting till the British left the country. और तब गांधी जी ने एक नारा दिया, डू और डाई, करो या मरो का नारा दिया, और लोगों को इस बात के लिए मनाया, लोगों को इस बात के लिए इनकरेज किया कि जब तक ये अंग्रेज भारत छोड़कर चले ना जाए, हम लोग अपनी, हम अब हम लोग अपने स्ट्रगल को बिल्कुल जारी रखेंगे, हम लोग अपने आंदोलन को रुकने नहीं देंगे, हम उसके खिलाफ लड़ाई लड़ते रहेंगे। All the key leaders of the Indian National Congress including Gandhi ji, Nehru and Patel were imprisoned by the British government and the protesting Indians were, were subject to severe beatings in jails. और उसके बाद जो जो ये की लीडर्स थे, कुछ महत्वपूर्ण लीडर्स थे जैसे कि गांधी जी, नेहरू, पटेल, इन सबको अंग्रेजों ने अरेस्ट कर लिया और जेल में डाल दिया। और जेल में डालना ही बस नहीं था, वहाँ पर उसकी बहुत ज़्यादा पिटाई की गई। और Subhash Chandra Bose formed the Indian National Army. और सुभाष चंद्र बोस ने एक आर्मी का गठन किया था जिसका नाम था Indian National Army I N A in 1941। 1941 में एक आर्मी का गठन किया था। The, the army saw people from different religions coming together to fight the British. और उस आर्मी यानी कि सेना, उस सेना में सभी तरह के धर्म के लोग शामिल थे जिनको, जिनको यह कहकर इनकरेज किया गया था कि हम किसी भी धर्म के हों, सबसे पहले हम भारतीय हैं और भारतीय होने के नाते हमें अपने भारत को बचाना है और इस अंग्रेज़ों को भगाना है और हमें उनके खिलाफ लड़ाई लड़नी है। हाँ, ये तभी हो सकता है जब हम लोग सब साथ मिलकर लड़ेंगे। फिर क्या होता है, इंडिया गेन्स इंडिपेंडेंस। अब बारी आती है जब भारत को आज़ादी मिल गई, है ना। India became free on fifteenth August 1947। और ये हम लोग सभी जानते हैं कि इंडिया को आज़ादी कब मिली थी। The country was however divided into two separate nations. और जब भारत आ, को आज़ादी मिली तब तक में भारत दो पार्ट में बट चुका था, एक है इंडिया और दूसरा पार्ट ये भी हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं, Pakistan. Doctor Rajendra Prasad was the first president of India. और राजेंद्र प्रसाद पहले प्रेसिडेंट बने इंडिया के। And Jawaharlal Nehru was elected as the first prime minister of India. और जवाहरलाल नेहरू को प्रथम प्रधानमंत्री बनाया गया आज़ाद भारत के।
ओके, तो ये चैप्टर यहीं पर समाप्त होता है, लेकिन हम लोग एक बार रिकॉल करेंगे कि इस चैप्टर में हम लोगों ने क्या पढ़ा। इसमें हम लोगों ने पढ़ा स्ट्रगल फॉर फ्रीडम, फ्रीडम के लिए किया गया संघर्ष के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। इसमें मेन मेन टॉपिक क्या था? सबसे पहला था पार्टीशन ऑफ बंगाल। इसमें बंगाल का विभाजन हुआ था और बंगाल का विभाजन किस बेसिस पर किया गया था? तो डिवाइड एंड रूल पॉलिसी के हिसाब से किया गया था। नेक्स्ट हम लोगों ने पढ़ा स्वदेशी मूवमेंट, है ना। स्वदेशी मूवमेंट में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? Protest against the against the partition of Bengal rock the country. Actually यहाँ पे अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है मुझे, आ, लेकिन मैं पढ़ने की कोशिश कर रही हूँ कि लोगों ने बंगाल विभाजन के लिए आ, विभाजन का विरोध किया और जो आंदोलन किया गया उसी को स्वदेशी मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं। और फिर क्या हुआ कि अंग्रेज़ों को, इसमें देखिए हम लोग पढ़ते हैं, British is compelled to reunite Bengal in 1911। 1911 में अंग्रेज़ों को मजबूर कर दिया गया कि वो बंगाल को फिर से जोड़ दे। उसके बारे, उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा सत्याग्रह। सत्याग्रह, इसमें नॉन वायलेंस मेथड अपनाया गया, अहिंसा को अपनाया गया और ये महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था। और Gandhi ji breaks the salt law by marching Dandi in Gujarat. और क्या हुआ था कि गांधी जी नमक, नमक टैक्स को रोकने के लिए, नमक बनाने के लिए बिना टैक्स दिए हुए एक यात्रा निकाला था, एक मार्च निकाला था, जो कि, जो कि उनके आश्रम, साबरमती आश्रम जो कि अहमदाबाद में है, वहाँ से वो सूरत के दांडी तक गया था, जिसे कि, जिसे कि सॉल्ट सत्याग्रह के नाम से जानते ही हैं, नमक आंदोलन के नाम से तो जानते ही हैं, और इसके अलावा इसे दांडी मार्च के नाम से जानते हैं। काफ़ी फेमस है ये। और इसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा, फिर से इसे पढ़ने की कोशिश करिए, आप लोग भी करिए। क्या है ये? यह demand of Purna Swaraj, India gains independence in 1947। इसके बाद क्या हुआ था कि अंग्रेज़ों के खिलाफ ऐसा आंदोलन चला कि सभी भारतीयों ने, जो भी फ्रीडम फाइटर्स थे, उन्होंने डिमांड किया कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, जिसमें कि हमारा बिल्कुल शासन हो, आपका कोई हस्तक्षेप नहीं हो और आप इंडिया को छोड़ दो, ये हमारा है, हम इस पर शासन करेंगे। तो इस तरह से हम लोगों ने इसमें जाना कि भारत की आज़ादी के लिए कितना संघर्ष किया गया है ना। तो हम इसे कभी भी ना भूलें कि भारत की आज़ादी हमें विरासत में नहीं मिली थी, इसके लिए बहुतों ने जान गंवाई है। तो हम जो भी हमारी ड्यूटी बनती है हमारे देश के लिए, हम उसे अवश्य निभाएं।
तो इस चैप्टर को अच्छी तरह से पढ़ना है और वीडियो को देखना है, समझना है और फिर इसके सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। Okay, thank you.